नमस्कार, मैं हूं गरिमा, स्वागत है आपका nine Bharat समाचार में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
झारखंड में मुंबई जा रही ट्रेन के कई डिब्बे पटरी से उतरे, बारह घायल। केरल के वायनाड में भीषण बारिश के बीच लैंडस्लाइड, मलबे में दबे सौ से ज्यादा लोग, एयरफोर्स के दो हेलीकॉप्टर रवाना। राजस्थान में कांवड़ियों पर बरसाए डंडे, दुकानों गाड़ियों में तोड़फोड़। बरेली में अस्सी साल की वृद्धा का रेप, फिर हत्या। पड़ोसी ने घर में घुसकर की वारदात, शरीर पर मिले कई जगह चोट के निशान। महाराष्ट्र के जंगल में एक महिला लोहे की जंजीर से बंधी मिली, जेब में अमेरिकी पासपोर्ट की copy।
Sponsored by Exclusio Decorative Surface, Acrylic, Interior Clads, Nurani Libas, Ready-Made, Textiles, Stitching. Evers, प्यार से घर संवारने दो।
ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका की चौगुनी साझेदारी क्वाड ने सोमवार को टोक्यो में घोषणा की कि वो हिंद महासागर क्षेत्र में समुद्री डोमेन जागरूकता के लिए Indo Pacific partnership I P M D A का विस्तार करने का इरादा रखते हैं। बैठक को संबोधित करते हुए विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि क्वाड समूह के चार सदस्य लोकतंत्र हैं जो एक शक्तिशाली स्थिरीकरण कारक के रूप में काम कर रहे हैं। मंत्रियों ने यूक्रेन, गाजा और म्यांमार में हिंसा को तुरंत समाप्त करने का भी आह्वान किया। बैठक के बाद जारी एक संयुक्त बयान में कहा गया, हम उपग्रह डेटा, प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण के माध्यम से प्रशांत क्षेत्र में क्षेत्रीय समुद्री डोमेन जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रशांत द्वीप समूह मंच मत्स्य एजेंसी के साथ काम करना जारी रखते हैं। ऐसे प्रयासों के तहत हम समुद्री डोमेन जागरूकता के लिए Indo Pacific partnership I P M D A को हिंद महासागर क्षेत्र तक भौगोलिक रूप से विस्तारित करने का इरादा रखते हैं। I P M D A का उद्देश्य महत्वपूर्ण समुद्री मार्गों की सुरक्षा सुनिश्चित करना है। विदेश मंत्रियों ने कहा कि गाजा में जीवन रक्षक मानवीय सहायता की आपूर्ति में महत्वपूर्ण रूप से वृद्धि करने की तत्काल आवश्यकता है और क्षेत्रीय वृद्धि को रोकने की महत्वपूर्ण आवश्यकता पर जोर दिया। केरल के वायनाड में भीषण बारिश के बीच में लैंडस्लाइड, भूस्खलन हुआ है। इसमें सौ से ज्यादा लोग फंस गए हैं। लोगों को बचाने के लिए बड़े पैमाने पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। जानकारी के अनुसार लैंडस्लाइड मंगलवार की सुबह तड़के करीब दो बजे हुआ। इसके बाद सुबह करीब चार बजकर दस मिनट पर फिर एक बार लैंडस्लाइड हुआ। न्यूज़ एजेंसी के अनुसार लैंडस्लाइड के चलते करीब सौ से ज्यादा लोग मलबे में फंस गए हैं, जिन्हें बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। लैंडस्लाइड से घायल होने वाले सोलह लोगों को वायनाड के मेप्पाडी में एक निजी अस्पताल में भर्ती किया गया। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन भी इस मामले पर नजर बनाए हुए हैं। उन्होंने कहा, वायनाड में भूस्खलन के बाद सभी संभावित बचाव कार्यों का समन्वय किया जाएगा। घटना के बारे में पता चलते ही सरकारी तंत्र बचाव अभियान में जुट गया है। आज राज्य के मंत्री घटनास्थल का दौरा कर सकते हैं।
झारखंड में आज सुबह मुंबई जा रही एक ट्रेन के लगभग अठारह डिब्बे पटरी से उतर गए और बारह लोग उसमें घायल हुए। Howrah C S M T express Jamshedpur से करीब अस्सी किलोमीटर दूर बड़ा बाम्बू के पास पटरी से उतर गई। घटना की सूचना मिलते ही बचाव दल को तुरंत घटनास्थल पर भेजा गया और बचाव एवं राहत अभियान जारी है। वरिष्ठ रेलवे अधिकारी ओम प्रकाश चरण ने बताया है कि एक मालगाड़ी भी पास ही में पटरी से उतर गई, लेकिन अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि क्या दोनों दुर्घटनाएं एक साथ घटित हुई। उन्होंने बताया कि पटरी से उतरे अठारह डब्बों में से सोलह यात्री डिब्बे, एक पावर कार और एक पेंट्री कार थी। अधिकारियों ने बताया कि घायलों को रेलवे की मेडिकल टीम ने प्राथमिक उपचार दिया और उन्हें बेहतर इलाज के लिए चक्रधरपुर ले जाया गया। उन्होंने बताया है कि ट्रेन के पटरी से उतरने के वास्तविक कारण का पता लगाना अभी भी जारी है। भारतीय रेलवे ने यात्रियों की सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए हैं। झुंझुनू के लोहागढ़ धाम पहुंचे कांवड़ियों को पुलिस ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा। रविवार रात करीब एक बजे स्नान करने के लिए कांवड़ियों की भीड़ उमड़ पड़ी। बेकाबू पुरुषों की भीड़ जनाना कुंड तक पहुंच गई। महिलाएं स्नान नहीं कर पा रही थी। हालात बिगड़ता देख पुलिस ने लाठियों से भाजी। इससे गुस्साए कांवड़ियों ने जमकर उत्पात मचाया। दुकानों और गाड़ियों में तोड़फोड़ शुरू की। उधर जयपुर के सांभर लेक थाने में कांवड़ियों को कांस्टेबल ने थप्पड़ मार दिया। इससे हंगामा शुरू हो गया। कांस्टेबल को लाइन हाजिर किया गया। पुलिस ने सख्ती की और स्नान कर रहे कांवड़ियों को कुंड से निकालने का प्रयास किया। इस दौरान एक दो कांवड़ियों पर लाठी भी चलाई। इससे कांवड़िए भड़क गए। उन्होंने वहीं धाम पर तोड़फोड़ और वॉलंटियर्स के साथ मारपीट शुरू की। इसके बाद बाहर जाकर गोलियाना सर्कल पर आधा दर्जन से ज्यादा दुकानों और गाड़ियों में तोड़फोड़ की। इससे सीकर रोड पर जाम लग गया। बरेली में सोमवार को अस्सी साल की वृद्धा की रेप के बाद हत्या कर दी गई। पड़ोसी ने घर में घुसकर वारदात को अंजाम दिया। वृद्धा अपने घर में अकेली रहती थी। उसके पति और बेटे की पहले ही मौत हो चुकी है। पड़ोस में महिला के भाई भाभी रहते हैं, उन्हीं के साथ उनकी बहू रहती है। वृद्धा की बहू ने बताया कि सोमवार दोपहर करीब एक बजे वो किसी काम से घर गई थी। घर का दरवाज़ा बंद था। जब दरवाज़ा खोला तो पड़ोस में रहने वाला पैंतीस साल का युवक मुझे धक्का देकर भागा। वृद्धा खून से लथपथ जमीन पर तड़प रही थी। हम लोग अस्पताल लेकर गए। यहाँ इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने के बाद ही आगे की कार्यवाही की जाएगी। ये मामला बरेली के हाफिजगंज क्षेत्र का है। एस पी देहात मुकेश चंद्र मिश्रा का कहना है कि आरोपी राकेश को हिरासत में ले लिया गया। वृद्धा के शव का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर ही पूरा मामला पता चल पाएगा। इस संबंध में तहरीर के आधार पर कार्यवाही की जा रही है।
क्या नाम है आपका?
अनीसा बानो।
क्या मामला हुआ आज आपके यहाँ?
मेरे यहाँ ये मामला हुआ, मैं आई बैंक की तरफ से, ये बेटी आई पानी पिलाने के लिए, ठीक।
हाँ। हम्म।
ये बोली मैं घबराहट सी हो रही, जब खाना खाऊंगी और मैं पानी पिला दूं भुक्को को।
ठीक।
इतने में मैं भी उधर से आ गई।
हम्म।
जब मैं आई तो इधर कुंडी लगी हुई थी अंदर से, अंदर से जब कुंडी हुई तो घबराहट हुई, कौन है क्या है। जब अंदर हमारी दौरानी है उनको ऊपर भेजा, उस, उस बच्चे को भेजा, कहा के ऊपर जाके देखो कौन है। जब देखा तो वो उनको ले जा चुका अंदर।
कौन कौन आदमी था?
अंदर थी वो बढ़िया का लड़का है,
अच्छा।
राकेश नाम है उसका।
आज दिनांक उनतीस सात चौबीस को कस्बा सेंथल से थाना हाफिजगंज में सूचना प्राप्त हुई कि एक पिचासी वर्षीय वृद्धा निवासिनी सेंथल थाना हाफिजगंज के साथ गांव के ही एक नामजद व्यक्ति ने दुष्कर्म किया, जिसके फलस्वरूप उसकी मृत्यु हो गई है। इस सूचना पर तत्काल थाना पुलिस तथा अन्य अधिकारीगण ने मौके का मुआयना किया है। शव को कब्जे में लेकर पंचायतनामा पोस्टमार्टम की कार्रवाई प्रचलित की गई है। मृतका की भाभी की तहरीर पर सुसंगत धाराओं में अभियोग दर्ज किया जा रहा है और शीघ्र ही इस प्रकरण में अग्रिम विधिक कार्रवाई संपादित की जाएगी। साथ ही यह भी अवगत कराना है कि नामजद व्यक्ति को पुलिस ने हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछताछ प्रारंभ कर दी है और शीघ्र ही इस प्रकरण में संपूर्ण खुलासा कर आवश्यक विधिक कार्रवाई संपन्न की जाएगी।
महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले के एक जंगल में एक पचास वर्षीय महिला को लोहे की जंजीर से पेड़ से बंधा हुआ पाया गया और उसके पास से अमेरिकी पासपोर्ट की फोटोकॉपी के साथ साथ अन्य दस्तावेज, जिसमें तमिलनाडु के पते वाला आधार कार्ड भी शामिल है, बरामद हुआ। पुलिस अधिकारी ने आज ये जानकारी दी है। शनिवार शाम को सोनुरली गांव में एक चरवाहे ने उसकी चीखें सुनी, जो यहां से करीब चार सौ पचास किलोमीटर दूर है, और महिला को बंधा हुआ और परेशानी में पाकर पुलिस को सूचित किया। महिला को सावंतवाड़ी राज्य के कोंकण क्षेत्र में एक अस्पताल में ले जाया गया और फिर सिंधुदुर्ग के ओरोस में उसकी मानसिक और स्वास्थ्य स्थिति को ध्यान में रखते हुए उसे उन्नत उपचार के लिए गोवा मेडिकल कॉलेज ले जाया गया है। वहां वो खतरे से बाहर है। उसे इलाज कर रहे डॉक्टर्स ने बताया है वो मानसिक समस्याओं से पीड़ित है। हमारे पास उसकी चिकित्सा पर्चे भी मिले हैं, अधिकारी ने जानकारी दी। प्रारंभिक जानकारी के अनुसार पुलिस ने बताया है कि महिला पिछले दस सालों से भारत में रह रही है। उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ की एक विवाहित महिला को पेड़ से बांधकर उसके बाल काटे गए और पंचायत के आदेश पर उसके चेहरे को काला किया गया, क्योंकि उस पर गांव के एक व्यक्ति के साथ संबंध होने का आरोप था। पुलिस के अनुसार रविवार को हुई इस घटना के संबंध में छोटकी इब्राहिमपुर गांव के हथी गांव पुलिस स्टेशन क्षेत्र के तहत पंद्रह लोगों को गिरफ्तार किया गया। पांच अन्य आरोपी फरार हैं। पुलिस ने बताया है कि महिला का पति मुंबई में रहता था और अपनी पत्नी के संबंध के बारे में जानने के बाद घर लौटा। उनके तीन बच्चे हैं। रविवार को महिला के परिवार की उपस्थिति में एक पंचायत बुलाई। पंचायत के आदेश पर महिला को पेड़ से बांधकर उसके बाल काटे गए, उसके चेहरे को कालिख से पोता गया, ऐसा पश्चिमी क्षेत्र के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ए एस पी संजय राय ने कहा। पुलिस स्टेशन के प्रभारी निरीक्षक नंदलाल सिंह की शिकायत पर बीस लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया और उनमें से सत्रह को गिरफ्तार कर लिया गया। शेष तीन को गिरफ्तार करने के लिए प्रयास जारी हैं, अधिकारी ने कहा।
उत्तर प्रदेश के एक प्राथमिक स्कूल से एक चौंकाने वाली घटना सामने आई, जहां स्कूल के प्रिंसिपल कक्षा में सोते हुए पकड़ी गई, जबकि छात्र उन्हें पंखा झल रहे थे। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिससे आक्रोश फैल गया और प्रिंसिपल को निलंबित कर दिया गया। ये घटना अलीगढ़ के धनीपुर क्षेत्र के गोकुलपुर में हुई। वीडियो क्लिप में दिखाया गया है कि प्रिंसिपल कक्षा के फर्श पर एक चटाई पर आराम से सो रही है, जबकि कुछ छात्र उनके बगल में खड़े होकर हाथ के पंखे से उन्हें ठंडा कर रहे हैं। दृश्य में ये भी दिखाया गया है कि एक लड़की के बाद दूसरी लड़की प्रिंसिपल के बगल में बैठकर उन्हें पंखा झल रही है। सोशल मीडिया पर व्यापक निंदा और आक्रोश के बाद बेसिक शिक्षा अधिकारी राकेश कुमार सिंह ने घोषणा की है कि मामले की जांच की जाएगी और सख्त कार्रवाई की जाएगी। ए I am I am के विधायक अकबरुद्दीन ओवैसी ने सोमवार को पुराना शहर में पुलिस द्वारा लोगों की पिटाई का मुद्दा उठाते हुए कहा कि वो पुलिस अत्याचारों के खिलाफ पी I L के माध्यम से तेलंगाना हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। उन्होंने कहा कि कोर्ट जाने से पहले वो ये मामला सरकार के ध्यान में ले जा रहे हैं और सदन में इस पर चर्चा कर रहे हैं। ओवैसी ने कहा कि अगर पुलिस ने अपने अत्याचार नहीं रोके तो वो खुद रात ग्यारह बजे के बाद सड़क पर उतरकर उनका सामना करेंगे। उन्होंने विधानसभा में कहा, सिर्फ इसलिए कि लोग रात ग्यारह बजे के बाद अपने घरों के बाहर हैं, उन्हें बेरहमी से पीटा जा रहा है। पुलिसकर्मी खुद को फ्रेंडली पुलिस नहीं मान रहे। यदि वो बिना किसी कारण के पुराना शहर के लोगों को निशाना बनाना जारी रखते हैं तो अब हम ऐसे पुलिसकर्मियों का सामना करेंगे। अकबरुद्दीन ने कहा, यदि पुलिस का उद्देश्य अपराध को नियंत्रित करना है तो वो ऐसा कर सकते हैं। वो अच्छी तरह जानते हैं कि अवैध गतिविधियां कहाँ होती हैं और कौन उन्हें कर रहा है। अगर पुलिस ईमानदार है तो उन्हें निर्दोष युवाओं को पीटने की बजाय उन गतिविधियों से निपटना चाहिए। विधायक ने कहा, पुलिस आयुक्त के कार्यालय के पास की दुकानें देर रात तक खुली रहती हैं और उन्हें नियमों के खिलाफ काम करने की अनुमति दी जाती है। जब आयुक्त कार्यालय के पास नियमों का उल्लंघन हो रहा है तो पुराना शहर में निर्दोष लोगों को क्यों पीटा जा रहा है, उन्होंने पूछा है। उन्होंने सरकार से राज्य में पूरी तरह से शराबबंदी लागू करने का आग्रह किया, ये कहते हुए कि महिलाओं के खिलाफ अपराध शराब की लत के कारण बढ़ रहे हैं।
मेरे घर से निकल के मैं ग्यारह बजे I had to go attend one marriage, I went sir. साढ़े दस बजे ओल्ड सिटी में लाठियां बरसाते हैं। पुलिस कमिश्नर्स ऑफिस के सामने नीलोफर होटल और वो शराब की दुकान पूरी जबरदस्त। मैं दावत से जाकर आने के बाद भी बारह बजे तक खुला है। कमिश्नर साहब की आंख बंद है या फिर कमिश्नर साहब के ऑफिस में, वो पुलिस डिपार्टमेंट के ऑफिस में जो भी डिग्निटरीज बड़े आते हैं तो पूरी चाय, स्नैक्स और बॉटल्स पूरे वहां से आ रहे बोल के बंद नहीं कर रहे उनको, और गरीब को बंद करते हैं, मारते हैं, पीटते हैं। आपकी आंख के सामने दुकानें खुल रहे हैं और आपको दिखाई नहीं देता। लेकिन पुराने शहर के गरीब लोग घर से बाहर निकलते हैं, I T में, कॉल सेंटर से घर को वापस आ रहे हैं तो मार रहे हैं, पीट रहे हैं। ये क्या जुल्म है बताइए आप।
मैं आज ये बात कह रहा हूं और ये भी बात कह रहा हूं पैनल स्पीकर साहब, अगर हरीश राव साहब भी मेरे साथ आना चाहते हैं, मैं अपनी तरफ से एक पी I L डालने वाला हूं हाई कोर्ट में पुलिस के खिलाफ, उनकी जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ, अगर ये बंद नहीं होगा। If I go to the court, the court is going to question me and ask me, you are a legislature, you are a floor leader of your party, you are a senior legislator, have, why have you not spoken in the house about this issue? Why have you not brought to the notice of the government? So I have done my duty. If still the government is not going to act upon the atrocities, the negligence and the failure of the police and correct themselves, then I will be forced to go to the court. I'll be forced to go to the court. It's the failure. I'm going to go to the court. और ये हैदराबाद का नाम, हैदराबाद का ब्रांड को खराब कर रहे हैं।
हैदराबाद पुलिस के केंद्रीय अपराध स्टेशन सी सी एस ने पूर्व मुख्य सचिव सोमेश कुमार और अन्य के खिलाफ मामला दर्ज किया है, जिसमें वाणिज्यिक कर के अतिरिक्त आयुक्त एस वी काशी विश्वेश्वर राव, उपायुक्त हैदराबाद ग्रामीण शिवराम प्रसाद, आई I T Hyderabad के सहायक प्रोफेसर शोभन बाबू और पिलांटो टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड शामिल है। नामपल्ली स्थित सेंट्रल कंप्यूटर विंग के संयुक्त आयुक्त सिटी के रवि कनूरी ने छब्बीस जुलाई को जी एस टी धोखाधड़ी का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज करवाई थी। इसमें शामिल लोगों के खिलाफ I P C की धारा चार सौ छह, चार सौ नौ और एक सौ बीस बी के साथ साथ I T act के तहत मामला दर्ज किया गया। पुलिस अधिकारियों को नोटिस जारी कर आगे की जांच कर सकती है। एफ I R के अनुसार वाणिज्यिक कर कार्यालय द्वारा की गई प्रारंभिक जांच में राज्य को जी एस टी में हजार करोड़ रुपए का नुकसान होने की बात सामने आई। करीब पचहत्तर कंपनियों को अनियमितताओं का दोषी पाया गया। कथित घोटाले का खुलासा स्टेट बेवरेज कॉरपोरेशन रिकॉर्ड की फोरेंसिक ऑडिट के दौरान हुआ। इस बीच कथित धोखाधड़ी की अंतर्राज्यीय जांच के बाद राज्य सरकार ने मामले को तेलंगाना पुलिस के अपराध जांच विभाग को स्थानांतरित करने के आदेश जारी कर दिए। झारखंड में मुंबई जा रही ट्रेन के कई डिब्बे पटरी से उतरे, बारह घायल। केरल के वायनाड में भीषण बारिश के बीच लैंडस्लाइड, मलबे में दबे सौ से ज्यादा लोग, एयरफोर्स के दो हेलीकॉप्टर रवाना। राजस्थान में कांवड़ियों पर बरसाए डंडे, दुकानों गाड़ियों में तोड़फोड़। बरेली में अस्सी साल की वृद्धा का रेप, फिर हत्या। पड़ोसी ने घर में घुसकर की वारदात, शरीर पर मिले कई जगह चोट के निशान। महाराष्ट्र के जंगल में एक महिला लोहे की जंजीर से बंधी मिली, जेब में अमेरिकी पासपोर्ट की copy।
Sponsored by Exclusio Decorative Surface, Acrylic, Interior Clads, Nurani Libas, Ready-Made, Textiles, Stitching. Evers, प्यार से घर संवारने दो।
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।